मेरी आत्रा आपके लिए रवी नाम का लड़का बस का इंतिजार कर रहा है वो लड़का बहुत खुबसूरत है लेकिन उसका ड्रेसिंग स्टाइल थोड़ा पुराना है इतना ही नहीं वो देखने में बहुत मासूम लगता है इसी बीच स्टॉप पर वो बस भी आ गई जिससे रवी को कानपूर जाना था लेकिन वो कोई साधारन बस नहीं लक्शीरियस बस थी और बस में चड़कर रवी ने ड्राइवर से बड़े प्यार से पूछा सर ये कानपूर को जाने वाली आखरी बस है या इसके बाद कोई और भी बस आईगी तो ड्राइवर बोला ये आखरी बस से नहीं तो कल सुबह ही मिलेगी दूसरी बस लेकिन इसका टिकेट कितने का है सर चार सो रुपए रवी ने अपना बैग और पॉकिट चेक किया उसके पास चार सो में पांच कम थे फिर कुछ सोचते हुए उसने ड्राइवर से बोला सर मेरे पास तो पांच रुपए कम है अच्छा ठीके बैठ जाओ रवी ने तुरंत अपने सारे पैसे दे दिये और टिकेट ले लिया ये पहली बार था जब रवी लक्षरी बस में चड़ा था और उसे तभी बस के एजी से थर्ण लगने लगी रवी के लिए वो एक बिमान की सवारी जासा अनुभव था पर बस के बाकी सारे यादरी उसकी मासूमयत देकर उस पर हस रहे थे पर रवी तो खुशी खुशी अपनी खिड़की के पास वाली सीट पर मज़े ले रहा था और अपनी यातरा को इंजोई कर रहा था और बस के थोड़ा आगी चलने के बाद एक बहुती अमीर घर की लड़की प्रिया जो की बड़े स्टाइलिश से कपड़े पहन कर चहरे पर नकाब लगाए बस में आकर चड़ी और उसने अपने स्टाइल से पूरी बस की सवारी को अपनी और आकरशित कर लिया यहाँ वहाँ देखने के बाद वो रवी के बाजू वाली खाली सीट पर बैट गए पर बाकी लोगों का ध्यान तो प्रिया पर ही लगा हुआ था लेकिन रवी ने देखा कि एक अपाहिच आदमी बस पर चड़ नहीं पा रहा था तो रवी ने उसकी मदद कर उसे बस पर चड़ा कर अपने बाजू वाली सीट पर बठा लिया सभी लोग ये देखकर चुपचाप बैट गए और बस आगे को चल पड़ी लेकिन बस में बैठे बाकी सारे लड़के किसी ना किसी बहाने प्रिया को देख रहे थे और कोशिश कर रहे थे कि वो किसी ना किसी तरह से प्रिया से बात कर ले दूसरी ओर रवी ने देखा कि हर कोई सीट को थोड़ा मोड कर बैठा हुआ है तो रवी भी अपनी सीट को मोडने की कोशिश करने लगा लेकिन उसे नहीं पता था कि सीट को कैसे मोडा जाता है और सभी आत्रियों से देखकर हसने लगे पर रवी को इस तरह परिशान होते हुए देखकर प्रिया रवी के पास पहुची और सीट को मोडने के लिए सीट डाउन का बटन दबाया और अब रवी की सीट भी मुड गई रवी खुशी से और मासुनियत से बोला तुम बहुत अच्छी हो जो तुमने मेरी मदद करी क्योंकि बाकी लोग तो मदद ना करके केवल हसते हैं शायद आप पहली बार लगशरी बस में चड़े हो इसलिए आप वो बटन नहीं जानते थे पर ये आपने कैसे पहचाना? समझ आता है जैसे जैसे बस आगे बढ़ती जा रही थी रवी से थंड बरदाश ने हुई और वो चिल्ला कर रोने लगा बस पे बाकी सारे लोग देख रहे थे कि रवी के साथ हो क्या रहा है ट्राइवर भी वहां आ गया और उसने रवी से पूछा क्यों चिल्ला रहा है तो रवी बोला बहुत थंडा है, मैं नहीं रह सकता ओफो, इतनी सी बात के लिए बस रुकवा दी और फिर ड्राइवर ने बस एक होटल के पास जा कर रोग दी सभी लोग बस से उतर कर होटल के पास चले गए लेकिन रवी तो अकेला ही बस में बैठा रहा तुम कुछ खाने पीरे, बाहर कीरे निकलते बस से मेरे पास पैसे नहीं है कुछ देर बाद बस फिर से अपने सफर को आगे बढ़ी और बस में बैठे एक आदमी ने रिया की तरफ देखते हुए बोला उस आदमी की बाते सुनकर रवी गुसे में बोला आपको जबाने से क्या ले न देना, आप अपने काम से काम रखो और इस बात को लेकर दोनों में काफी बहस होने लगी तब ही प्रिया ने बोला कि इसको मैं अभी चहरा दिखाती हुए और जैसे ही प्रिया ने अपने चहरे से नकाब हटाया तो सभी ने देखा कि उसका चहरा तो एसिट से जला हुआ है और जो लोग उसे इतनी देर से खुबसूरत समझ रहे थे अब वही लोग उसके चहरे को सही से देख भी नहीं पा रहे हैं पर रवी प्रिया के जखमों को देख कर भी उसे प्यार भरी निगाहों से देख रहा था और तब ही उसने प्रिया को हिम्मत देते हुए कहा इंसान शेरी से सुन्दर हो या ना हो लेकिन उसका मन से सुन्दर होना बहुत सरूरी है तुम परिशान मत हो प्रिया मैं अपने शरीर के कारण परिशान नहीं हूँ रवी, बलकि मैं तो इस बास से परिशान हूँ कि कोई भी मुझसे शादी नहीं करना चाता जो भी मेरे चेहरे के खाबो को देखता है, भी मुझसे दूर भाग जाता है और तभी रवी बोला आप में तो एक साथी इंसान को मदद करने का गुण है, मुझे ये गुण बहुत पसंद है अगर आपको कोई अपती नहीं है तो मैं आपसे शादी करना चाता हूँ लेकिन मैं आपको बता दूँ कि मैं ज़्यादा पड़ा लिखा नहीं हूँ और ना ही मेरे पास साथा पैसे हैं पर मैं आपको खुश रखूँगा आप भी एक नेक इंसान है, मैं आपसे ज़रूर शादी करूँगी और इसी के साथ ये याद्रा यहीं समाप्त होगी है कुछी दुनों के बाद रवी और प्रिया की शादी हो गई एक अखबार में रवी और प्रिया की शादी की पूरी घटा को चापा गया और बड़े बड़े लोग भी रवी और प्रिया की सराहना कर रहे थे और बड़े बड़े चैनल भी रवी और प्रिया की कहानी का खूब बखान कर रहे थे देश भर से उन्हें बहुत सारा प्यार मिल रहा था तो हम सब को इस कहानी को देखकर यही शिक्षा मिलती है कि भले ही हम शरीर से बहुत खूबसूरत ना हो लेकिन हमारा मन जरूर सुन्दर होना चाहिए दोस्तों का जंगल, दुश्मनों का जंगल एक जगह पर दोस्तों का जंगल था नाम के जैसे ही उस जंगल में रहने वाले सारे जानवर दोस्ती से मिल जुल कर रहते थे बक्री बेडिया मिल कर खूलते थे हिरन शेर मिल कर घूमते थे भाग घदा मजे से गपशब करते उनके प्राकृतिक जगडे उस जंगल में दिखते ही नहीं थे बाजु के दुश्मनों के जंगल से कुछ नाकाम जानवर आकर इनके बीच लडाई करके संतुष होने की सोचने पर भी उनके कोई दाल नहीं गलते थे दोस्तों के जंगल में सबसे अच्छे दोस चुवा बिल्ली थे बिल्ली को तोड़ा दाईव बक्ती अधिक थी काने के लिए जाते वक्त खाते वक्त ईश्वर के प्रात्ना करके ही खाता था चुखे में बहुत साहस और बुद्धी थी किसी भी तरह उसके छोटा सा पेड के लिए खाना मिलेगा ही करके उसका विश्वास था वे दोनों मिलकर पूरा दिन गूम के खाना कमा कर खाते और कुवे में पानी पीकर पेड के नीचे बैठ कर गपचप करते रात होते ही चुखा अपने बिल में गुश जाता था और बिल्ली पेड चड़कर शाको के भी सो जाता सुबह होते ही हर रोज का कारेक्रम शुरू एक दिन चुखा बिल्ली खाने के लिए बाहार निकल पड़े चुखे को तो पर्याप्त खाना मिल गया पर बच्चारे बिल्ली को कितना गूमने पर भी नहीं मिला उसका पेड बूग से तड़पने लगा और उससे नहीं हो पारा था इन बातों के बीच दोस्तों का जंगल पार कर लिया और बाजू के दुश्मनों के जंगल पहुँच गय तब शुरू हुआना असली कहानी बिल्ली भूग की पीडा ना सहपाते हुए दीरे से चलने लगा बार-बार चूहे को देखने लगा और अपनी जीप को चूसने लगा चूहे को अपने पंजों से मार कर खाने की सोच रहा था चूहे ने अपने दोस्त को देखा और जल्दी चलने लगा बिल्ली अपने सहचता के घुन चूहे से लड़ाई अपना खाना अच्छानक याद आ गए अच्छानक रुप गया और चूहे को देख कहा दोस्त भूग से तडप रहा हूँ ना मुझे माफ कर दो आज तुमें खा जाओंगा कहा भूग का बिल्ली चूहे की अंदाजा सही साबित हुई और उसका दिल तूट गया बिल्ली नहीं छोड़ेगा उनकी लंबी सी दोस्ती आच्छे ठीक खतम सोचते हुए विनमरता से कहा की दोस्त इससे जर्वा कुशी होगी क्या एक दोस्त की भूग की पीडा को मैं बुझा रहा हूँ ना तो इस बात के मुझे कुशी होगी माफ कर दो दोस्त दोस्ती में एसे भी हाला ताएंगे करके मैंने कभी नहीं सोचा था सामने ही गोजन रख कर कई और दूना कितनी मुर्गता है ना अच्चा चलो टीक है शुरू करो तुमारे आदत के आनुसार पकवान से फ्रदना कर लो फिर मुझे खाने में काकर अपना पेट बर लो चूहे ने बहुती दया से कहा दोस्त की अच्छे मन से बिल्ली कुश हुआ बहुत समय से चूहे की दोस्ती में मास को चुआ तक नहीं आज उसकी इच्षा पूरी होगी करके कुशी से आँख बंद करके ईश्वर से प्रार्तना करने लगा और कुछ देर बाद आँखे खोले तो सामने चूआ नहीं था अच्छानक से बिली चौग गया दोस्त कहा हो बोलते हुए जोर से चिल्लाने लगा तब तक ही बिल में गुसने वाले चूहे को देख गुसे से कहा विश्वास करके दोका दिया ना मुझे दोके बाज अच्छा तो तुम कुछ कम थे क्या हमारी लंबी से दोस्ती पूल कर बोक में दोस्त की भली चड़ाने वाले थे ये दोका नहीं क्या तुम्हारी असियत तुमने दिखा दी दोस्त अब मैं चलता हूँ अब मैं चलता हूँ बोलते हुए बिल में गुज गई चुहे की भुत्ती से बिल्ली सगमे में आ गया इस कहानी की सीख है कि दुश्मनों से दोस्ती सदैव कत्रा ही लाता है बुरे का बलाई करने वाला हाती एक जंगल में नदी के किनारे एक बड़ा सा पेड था उस पेड के नीचे ही एक हाती रहता था वह हाती बहुती अच्छा था वहर रोज सुबह ही खाने के लिए बाहार गुमता फिर एसे लाए हुए खाने को तोड़ा खाकर और थोड़ा बाकी के जानवरों को या पक्षियों को देता एसे ही किसी के भी कोई कस्ट होने पर उससे जितना हो सके उतनी मदद करके उन्हें सहारा देता इसी लिए जंगल के सारे जानवर और पक्षी उस हाथी के साथ दोस्थे करते थे पेड के नीचे हाथी रहता तो उसी पेड पे एक बंदर रहता था वह बंदर बहुत ही शरारती था, उपर से स्वारती भी था किसी की कुशी उसे भरदाश नहीं होता था उस जंगल के सारे जानवरों से प्रशन से थोने वाले हाती को देख वह सहन नहीं कर पाया उसे हमेशा परिशान करता था एक दिन उस हाथी को बहुत भूख लगा जेंगल में गूम गूम कर आखिर में एक केले के गन्ने दिखे उन्हें दीर इसे काने के लिए उसके रहने वाले पेड़ के नीचे लाकर रख लिया प्यास लगने के कारण पहले पानी पीने के लिए नदी के पास गया इतने में पेड़ के उपर रहने वाला बंदर नीचे के केलो को देख हाँ हाँ मेरे मन पसंद के लिए वहाथी के पानी पीके आने टक मैं का जाओंगा भूल कर तेजी से पेड़ उतर के खाने लगा वहाथी को आता देख बाकि के केलो को नधी में फेक दिया और बंदर पेड चड़के बेट गया जैसे उसे कुछ पता ही ना हो फिर वहाँ आई हुई हाती अपनी खाना गायब होता देख पहले से ही भूका होने के कारण बहुत उदास हुआ वह काम किसका है करके जानते हुए भी जगडना क्यों करके चुप रह गया फिर एक दिन पेड से उदर इदर उचलते हुए शरारत करने वाला बंदर फिसल कर एसे ही नीचे गिर पड़ा गिरते ही उसके हड़ी तूट गए ना उट पाता हुआ बचाओ बचाओ करके जोर से चिलाने लगा बंदर की चीक सुनकर काववा हीरन उदर आने पर भी सिफ देखे और उसके बारे में जानते हुए अच्छा हुआ बोलकर अच्छे से हसकर छेले गए शाम को उदर लोटके आने वाले हाथी को रोता हुआ बंदर दिखा एक शन में ना सोचते हुए तुम्हे कुछ नहीं होगा गब्राओ मत दोस्त बोलते हुए उस बंदर को अपने पीट पर बिटा कर बहुती दूर रहने वाले चिकित सक बालू के पास ले गया समय रेते ही इलाज होने पर बंदर जल्द ही टीक हो गया अगले दिन हाती से समय पर भगवान की तरह आकर मेरे प्राण बचाए लेकिन मैंने तो तुम्हें कही तरह के परिशानिया दिये मुझे माफ कर दो बोलते हुए बंदर ने क्षमाय आचना की उसके बाद व्यवहार बदलने वाला पंदर हाती के साथ पाकी के जानवर भी अच्छे से रहने लगे इस कहानी की नीती है कि हमेशा सब के साथ मिल जूल कर रहना चाहिए